अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को लाइक शेर और सप्राइब कीजिए और बेल आइकान दबना मत बुलिए कि बेल आइकान दबने से आपको डेली अपडेट्स और डेली नोटिफिकिशन मिल जाएगी और वीडियो को लास्ट देखिए क्योंकि बीच में अग तोट्रीक समझ भी नहीं आएगा तो स्टार्ट करते हैं अचका टॉपिक इसते पहले आप फेस्बूँक और इंस्टाग्राम पर मुझे मुझे फॉलो कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं अज का टॉपिक हम चलता है परस्ति एख्जम्पल आप लिए रहा हूं एक पर आपको अच्छार से ज्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं तो स्टार्ट करते हैं फर्सक्राइब ए विए अपर दराओ अपर इंधि आली डिटेर्मिन 2015 में यह question यहाँ पूछा गया है तो चलिए start करते हैं लेट हमें दिया सब्सक्राइब देल्टा इस इकुल डू लिखता हम इसको और डेल्टा इस इकुल डू डिया सब्सक्राइब डेल्टा इस इकुल डू है कि J to सब्सक्राइब और ना जन्राम सब्सक्राइब अगर ने खिए के यहाँ पर में और venसलितै किसे सरैइक कॉसे यह तो डूससे कर दूसे ब्रके कुल सथया टीए दिया सांटिक् sixte कर दिए कर दिखिए ब्लोंगित मंसिद्ए मैंस कैंसल लिए से सेकंड रोज एक मैंस मैंस मतलब फ्लस सी माइनस सी मैंस से कैंसल तो यहां मैंनस से कैंसल मैंनस सक्स्वtsåी कि अर्ग स прав यह b plus c c plus a and a plus b अगर उसके बाद में अगर हम यहाँ पर करते हैं और c1 tends to c1 plus c3 करते हैं तो यहाँ में क्या करना है यहाँ प्लस अगर c1 plus अगर c2 करते हैं तो यह क्या होगा माइनस यह जो है यहाँ से प्लस से यहाँ पर करेंगे हम c3 टेंस to c3 plus अगर c2 कर देंगे यहाँ पर c3 plus c2 कर देंगे तो यहाँ पर हम c1 plus c2 करते हैं तो c1 क्या है देखो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर 1-1 plus a होगा फिलस इंसलिए पर देखों रहेगा पतलब यह 111 रहेगा यह रहेगा abc c3 plus c2 है तो यह सी 3 plus c2 मुझे बी प्लस इंसलिए फिलस यहाँ पिलस इपलस इस प्लस इस अब A-B-C यहापर होगा A-B-C अगर हम यहापर A-B-C common लेए तो हापर क्या ऐगा यह therefore delta is equal to क्या आएगा एप्लस B-C Determin में क्या आएगा 111 यहापर रहेगा ABC 111 okay अभी दिटर्मेंट में क्या होगा two column क्या है identical है हमारी प्रॉपटी क्या बोले हमें कि इफ एनी टू रो और एनी टू कॉलम और इडेंटिकल दें दें देंड वैल्य अप्रिटर्मेंट इस जिरो यहां पर हम इसकी वैली कहा कर देंगे जिरो हो जाएगा ठीक है यहां पर करते हम एंसर एगा इसका जिरो इस प्रकर हमने यह सब्सक्राइब के प्रॉपर्टी आप को याद रखनी है और जो इडिशन में इनकिया है सब्सक्राइब को अधेंटिकल बनाने के लिए वो ट्रिक्स भी आपको ध्यार में रखने है चलिए उसके बाद में देख एक्जाम्पल चलिए एक्जाम्पल नूम्बर टू देखो यह पर क्या है consider the following statement in respect of the determinant cos square alpha by 2 sin square alpha by 2 sin square beta by 2 cos square beta by 2 where alpha beta are complementary angle है ठीक है first दिया है the value of determinant is 1 by root 2 cos of alpha minus beta by 2 the maximum value of the determinant is 1 by root 2 which of the above statements is or are correct है first only second only both first and second और neither one neither two ठीक है तो 2050 second में पुच्छा गया था देखो या भी कहा दिया है determinant सब्सक्राइब डेल्टा इस इक्वेल डेल्टा इस इक्वेल डेल्टा इस इक्वेल दिया cos square alpha by 2 sin square alpha by 2 यहां पर sin square beta by 2 2 sin square beta by 2 और है cos square beta by 2 ठीक है cos square beta by 2 अब यह determinant हमें दिया है तो हमें determinants को solve कर देंगे तो solve करेंगे बाद में क्या आएगा देखो यहां पर यह cos square alpha by 2 ठीक है हुआ श्रौध कर दिया किया साइन स्क्ヤु अलफाबड तो एड् सैन स्क्वेल एड टू मॉल्टिब्ले कर दिया तरह reciproc यह क्यूब यह ख़िए फर माइनस 20 आप यह स्सक्यातों और सो यहां पर यहां alpha by 2 sin beta by 2, okay, यह bracket होगा, a plus b, अभी into a minus b, तो यह bracket में, यहाँ पर लिखता हूँ, that is equal to यहाँ आप जाएगा, into, यह लिखता हो, यह cos alpha by 2 cos beta by 2 minus sin alpha by 2, और यहाँ आप जाएगा, sin beta by 2, यह formula दार होगा, cos alpha, cos beta plus sin alpha, sin beta, तो यह क्या होगा, therefore, cos यह होगा, alpha minus beta by 2, ठीक है, cos alpha minus beta by 2 होगा, और यह होगा, यहाँ पर into, cos, यह into रहेगा, cos alpha plus beta by 2, ठीक है, cos alpha minus beta, cos alpha plus beta by 2, तो यह formula यहाँ आप हमने substitute कर दिया, यह therefore, यहाँ आप जाएगा, cos alpha minus beta by 2, into, यहाँ देको, complementary angle यह, alpha plus beta is equal to क्या है, 90 degree, ठीक है, therefore, alpha plus beta by 2 is equal to कितना होगा, 45 degree, ओके, यह हमें यहाँ यहाँ पी उसकरना है, यह क्या होगा, therefore, cos 45 degree, 45 degree equal to कितना होगा, cos of alpha minus beta upon 2 is equal to, sorry, into, 1 by root 2, therefore, यह क्या होगा, 1 by root 2, cos alpha minus beta upon 2, देखे, यहाँ पर delta is equal to, हमर पर स्क्राइब क्या है, यहाँ पर स्क्राइब क्या होगा, तो फॉस्ट यहाँ पर दिया था, the value of determined is 1 by root 2, cos of alpha minus beta, okay, alpha minus beta upon 2, अभी the second maximum number, maximum value of determined is 1 by root 2, ठीक है, अभी क्या होगा, यहाँ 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 फर्स्ट होगा, second में क्या है, the maximum value of determined, the maximum value of determinant, is 1 by root 2, यहाँ पर 1 है, ठीक है, यहाँ पर करते थे, हम 1 उसको, maximum value of determined is 1, ठीक है, therefore, therefore, यह क्या आएगा, second joint, therefore, maximum value of determined is 1 by root 2, तो यहाँ पर कितना आएगा, maximum value is, ठीक है, यहाँ पर क्या था, maximum value of determined, यहाँ पर अगर हम, cos alpha की, maximum value of, cos alpha minus beta, ठीक है, cos alpha, maximum value of determined, is, maximum value of determined की जगा भी हम लिखेंगे, यहाँ पर, maximum value of cos alpha minus beta by 2, इसकी value is, अगर 1 है, therefore, maximum value of determined, value of determined is 1 upon root 2, ठीक है, therefore, यहाँ पर क्या होगा, answer, answer होगा यहाँ पर, both, first and second are correct, ठीक है, answer क्या होगा, both, first and second correct है, तो a, b, c, क्या है, बहुत, मतलब c answer है, ठीक है, answer क्या है, इसका, c, ओके, चलो, इस बात में देखते है, next example, चलो, example, number 3, देखो, यहाँ पर क्या है, if a is the square matrix, then what is the, what is adjoint of a inverse, minus adjoint of a inverse, ठीक है, is equal to, देखो, यहाँ पर क्या है, what is a, square matrix है, let a is the square matrix है, square matrix मतलब क्या, number of row equal to number of column, यहाँ पर रहते है, ठीक है, तो यहाँ से हम square matrix करेते है, therefore, यहाँ पर क्या है, adjoint of a, adjoint of a inverse, ठीक, adjoint of क्या है, a inverse, एड्जाइंट आप a inverse, minus adjoint of a bracket का inverse, equal to क्या रहता, तो यहाँ पर क्या रहता है, adjoint of a inverse minus adjoint of a inverse, equal to रहता है 0, मतलब, एड्ज wijंट लिए हमने, अब a inverse का अगर हम adjoint लिते हैं, अगर ही सब्ट्रेक करते है, adjoint of a inverse के साथ, तो इसका value आता है 0 therefore यहाँ पर क्या आएगा answer आएगा उसका answer आएगा B यहाँ पर आप लिखके null matrix answer आएगा B null matrix मतलब यहाँ पर अगर A inverse दिया है और A inverse आप adjoint लेगे अब इसका adjoint लेगे और adjoint आप A inverse लेगे अब लेगे और दोनों को subtract कर देगे इसका answer आता है 0 इसका answer आता है 0 यह आपको ध्याणना चलिए उसके बाद में देखती next example चलो example number यहाँ पर है इतना कई हमारा भी 4 देखते चलो example number 4 direction दिया है question number 90 to 91 consider the function f of x consider the function दिया है f of x is equal to consider the function क्या दिया है f of x is equal to determinant of x cube sin x cos x 6 minus 1 और यहाँ पर 0 p p square p का cube है where p is the constant p constant है अब फर्स्ट कोश्य आप बूचा है f of x cube पर वाट इस दे वैल्यू आप f dash of 0 f dash of 0 की वैल्यू आपको बताना यहाँ आता क्या है और option है p a p cube p 3p cube 6p cube d है minus 6p cube ठीके और second पुछा यहाँ पर what is the value of p which f double dash of x equal to 0 ठीके तो फर्स्ट यहाँ पर लेंगे हम 90 वाला यहाँ पर क्या है f dash of x हमें दिया है okay f of x दिया है given यहाँ पर एक्स क्यूब sin x और यहाँ कॉस एक्स सीख से minus 1 है और 0 है यह कितना यहाँ पर पी पी स्क्वेर और यह आएगा पी का क्यूब अब हम निकलते हैं f dash of x मतले हैं इसका derivative निकलते हैं अब f dash of x हमें निकलना तो f dash of x की क्या आएगा देखो जहाँ पर x है उसका derivative हमें simply ले रहा है तो x x qe का derivative की आएगा यह आएगा 3 x square sin x का derivative cos x और cos x का derivative minus sin x ठीक है और यह आएगा 6 minus 1 0 यह आएगा इसमें शिर्फ x फंक्शन ही हमें यहां पर लिखाना है ओके छलों थोड़ा उपर लेते उसको और यहां पर यह आएगा यह एगा P square और यह आएगा P cube, अभी होगा अभी क्या करेंगे हम f dash of x की जगर मतलब f dash of zero भी डाल देंगे, x की जगर पर Zero अगर हम नहीं रख दिया तो यह क्या नहीं होला है जीरो गाज जीरो जीरो कितना है गाज जीरो ए वन ज्यान रखो गाज जीरो ए वन और माइनस साइड एक मतलब यह हो जाएगा जीरो यह एका मतलब इसको साल कर देंगे तो यह आएगा देखो फर्स्ट तो 0 जीरो इन टू माइनस पी का क्यूब और यह माइनस जीरो हो जाएगा प्लस वन है यह आएगा शिक्स पी क्यूब ठीक है है हों है जीवेले सीपिक्यूब मायनस शिक्स पी क्यूब है और यहाँ पर माइनस यह आएगा जीरो और यह क्या होग अब 6P cube और यह होगा और यहाँ पर जिरो टम मतलब यह कितना हो एक्स ठीक है धेरफो एप डैश आप 0 कितना होगा यह 0 और यहाँ यहाँ पर आगा 6P cube ठीक है यह कितना हैगा 6P cube यहाँ पर देखो जिरो एकुल टू कितना गया 6P का क्यूब 6P क्यूब ओके यह 6P क्यूब आगए देखो अभी एप डैश आप जिरो मतलब फर्स्ट यह हमारा क्वेशन ताना एंटी का एंसर क्या आगए उसका एंसर आगए उसका और क्या पूचा था हमें लिखता हूं मैं इसको साइड में कर देंगे है जाल चलो शेकंड देखो यह पर क्या था यहां यहां पर पीजिरू है क्या यह कुछ आपको यहां पर कुछ आहीं एकॉल टू क्या है दा यह प्धाइश घ्रोएंट टेशम घ्रोग किदना अब पास तो एक्षा एक्स ले ले रहेती हम टीक मिश्व मिश्व के डॉब यह आगा 6-1 और 0 और p, p का स्क्वेयर और p का क्यूब है ओके अगर हम उसका देरीट लेते हैं तो मतलब f double dash of x यह दब्दब्ल डाश अप एक्स काएगा यह आगा 6x यह आगा cos x-sin x और sin x आगा minus cos x यह होगा 6-1 0 और यह होगा p p का स्क्वेयर और p का क्यूब अभी f double dash अब अपर यहां लिखते हम f double dash of 0 मतलब f double dash of 0 is equal to, तो यह हैंका 0 sin 0 0, का 0-1 हो जाएगा अब ही है एका cos 0 1 एक तो 6-1 यह होगा 0 और यह वह तो अगर पी, पी का स्क्वेर and पी का क्यूब ये होगा यह आपर, therefore, f double dash अब 0 क्या यह आपर, f double dash है 0 equal to 0, therefore, यह determined क्या आएगा, यहाँ प्याएगा, 0, 0, minus 1, 6, minus 1, 0, p, p का स्क्वेर and p का क्यूब है, equal to आएगा यह 0, अगर यह determined हम solve करते हैं, determine, अगर solve कर देंगे, तो यह क्या आएगा, देखो, first term, second term, 0, third term में क्या आएगा, यहाँ पे ताद 0, ठीक है, तो यह क्या आएगा, minus 1, f double dash, 0 है, यह आएगा, देखो, यहाँ पे, यह आएगा, minus 1, ठीक है, minus 1 मतलता भी आएगा, minus 1 भार आएगा, उसके आएगा, six, p का square, minus, minus यह होगा, plus, p is equal to 0, तो यह minus 1 है, इस हमने, तो minus 1 हम क्या करते है, minus six, p का square, minus p is equal to 0, minus sign हमने अगर, minus 1, और p भार निकाल लिया है, तो यह क्या हैगा, six, p minus 1, ठीक है, six, p minus 1 is equal to 0 होजाएगा, है माइनने भाहर निकलने है भाहर अल्ड़ेड़ी है प्लसुट है तो यह पी जीकोड इसको ठोड़ा उसको 6 P is equal to minus 1 that is P is equal to minus 1 by 6 तो P की दो value अगर हमारे पास आगे P is equal to 0 P is equal to 1 by 6 देखो यह आपर क्या आता है P is equal to 0 and P is equal to 1 by 6 मतलब answer क्या है उसका answer है यह 91 का answer जो रहेगा यह आपर answer आएगा उसका answer आएगा A that is minus 1 by 6 और 0 यह दो answer आपको यह आपर मिल जाएगे तो यह दो question थे 5 मार्स के लिए 2.5 प्लस 2.5 यह 5 मार्स यह आपर दो question इसलिए उसको दोड़ा थोड़ा time लगे आपको careful करना है कि first का use करके हम यह आपर second example यह 90 का use करके 91 का हमने यहां पर स्वाल कर दिया चलो उसके आपके देखते हैं नेक्स्ट एक्जाम्पन लंबर 5 देखते हैं which of the following determined have zero तो फर्स्ट यहां पर हमें चेक करना है तो फर्स्ट यह डिटर्मिंट देखो 41 79 and 29 है 175 है 593 है 593 है 593 यह डिटर्मिंट हमें चेक करना है अभी देखो यहां पर यह डिटर्मिंट यहां पर हम क्या करेंगे यहां पर होगा यहां देखो है यह 41 यहां यहां पर होगा इछ यहांपर 593 है 593 है 593 कि पीर्स ढिटर्मिंट हमें यहां पर क्या है 4040 मतलब यहां यहां ज़öm गाiset हो 40 लzon रोगा यहां पर बतको 5 यहां पर 175 और यहां पर 593 है अगर हमने यहां पर बाहर निकाल लिया इसको 72 है देखो यहां पर यह एडेंटिकल मैट्रिस हो जाएगा यह भी 175 यहां पर रहेगा 175 और यहां पर रहेगा 593 यह यह अब कमन मर्म भाहर निकाल लिया तो फते है अभी यह क्या होगा दो रोब देखेया पर फस्ट इयर क्या है A and A plus B है ठीक है अभी क्या करते हम यहाँ पे therefore apply C यहाँ पे कर लेते हैं C3 tends to C3 plus C2 C3 plus C2 करते हैं मतलब ABC आएगा यहाँ पे यह क्या आएगा that is equal to यह आएगा 111 यहाँ आएगा ABC यहाँ आप यहाँ आएगा A plus B plus C यहाँ आप यहाँ प्लस B plus C और यह भी आएगा A plus B plus C अभी यह A plus B plus C हमने अगर common लिका लिया तो यह क्या आएगा A plus B plus C common ले लिया अंदर क्या रहेगा 111 A B C यहाँ आप यहाँ आएगा 111 यहाँ पे C1 and C3 are identical तो यहाँ पे determining value क्या होगी यह होगी 0 मतलब second भी जूरो गया थर्ड देखते थर्ड देखो क्या था थर्ड था यहाँ पर 0C B 0C B लिक लेते उस पहले 0C B उसके बाद में था माइनसC 0A टेक है माइनसC 0A और माइनसB माइनस –A और था माइनसB उसके बाद में था देखो 0 टेक है इसको अगर आगर हम सवाल करते determined तो यह क्या होगा तो फर्स टम 0 0 मैनज यह प्लस ही आजाएगा और यहां पे मैनस सी होगा यह होगा 0-mine-s plus AB ठीक मैं और यह क्या होगा फ्लस B यहां पर रहगा C a ओर यह ओगा 0-0 ओक्य तो यहां पर यह आएगा यह पर स्ट में-s a b c आ जाएगा यह ठीक है माइनस क्या जाएगा 0 into c था ना यह माइनस a b c होगा और यहाँ पर आ जाएगा plus a b c minus a b c plus a b c क्या होगा यह होगा 0 ठीक है तो यह third therefore यहाँ पर यहाँ पर फॉस्ट second and third are 0 बतलब all are 0 है यहाँ पर option देखो क्या है अप्समें first and second 0 first second third है मतलब answer है उसका d ठीक है answer क्या है answer है d all are 0 okay जार उसके आदे नेक्स एक्जम्पल चले एक्जम्पल नम्र सिख देख यहाँ पर क्या है the system of linear equation kx plus y plus z equal to 1 x plus ky plus z equal to 1 and x plus y plus kz equal to 1 has unique solution under which of the following condition मतलब यहाँ यह चार पंदिशन दिया में abcd k not equal to 1 k not equal to minus 2 k not equal to 1 k not equal to 2 k not equal to minus 1 k not equal to 2 k not equal to minus 1 and k not equal to 2 k कंडिशन है तो हमें given क्या दिया देखो यहाँ पर x kx पहले दिया kx plus y plus z is equal to 1 second दिया है यहाँ पर x plus ky plus z is equal to 1 third है x plus y plus kz is equal to 1 okay हम क्या करेंगा अभी यह इनिक solution है उसका therefore क्या होगा determinant लेंगे उसका determinant लेंगे तो यहाँ पर क्या है 1 ठीक है यहाँ पर आएगा 1 k1 और यहाँ आएगा 1 1 k ठीक है यह हम determinant which is not equal to क्या है which is not equal to 0 यह unique solution है इसलिए उसका यह not equal to 0 में यहाँ पर लिखेंगे अभी determination solve करेंगे तो यहाँ आएगा देखाओ therefore k into k square minus 1 second bracket में आएगा minus 1 यह k minus 1 थाड़ में आएगा plus 1 यह आएगा plus 1 मतलब 1 minus k ठीक है यह 1 minus k यह equal to 0 इसको solve कर देखाओ is equal to not 0 ठीक है तो यह क्या होगा k k square minus 1 यहाँ पर यह होगा minus k plus 1 और यह होगा plus 1 minus k is not equal to 0 इसको solve कर देखाओ k cube minus k और यह minus k और यह minus 2 k हो जाएगा और यह होगा plus 2 which is not equal to 0 तो यह होगा देखाओ k cube minus 3 k plus 2 which is not equal to 0 अब यह follow number equation आगा अगर हम यहाँ पर k की value 0 आज़ते हैं satisfy कहा से होता है 0 ठीक है तो हम यहाँ पर k is equal to 1 लिखते है 1 है हमारे पास option तो 1 दिया है ठीक है k is equal to 1 लिखते है ठीक है तो यहाँ पर अगर k equal to put करते हैं 1 तो 1 minus 3 plus 2 मतलब यह 3 तो यह k satisfy हो जाएगा तो k equal to 1 यहाँ पर solution है सकता है तो और k equal to हम यहाँ पर 2 लिखके देखते हैं 2 का कितना होगा 8 minus 6 और यह यहाँ पर कितना होगा 2 के मतलब यह minus 6 होगा यह minus 6 plus 2 होगा ठीक है k is equal to तो यहाँ पर कितना होगा यह 6 minus 2 मतलब यह 8 minus 3 मतलब यह k equal to 1 and k is equal to 2 के लिए equation क्या हो रहा है satisfy आप इसका factor भी निकल के देख सकते हैं लेकिन यहाँ पर try करना है आपको यह की value 1 और minus 1 2 और minus 1 अगर यह आप k equal to minus 1 रिखके देते तो क्या होगा यह आएगा minus 1 minus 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 हो जाएगा plus plus 2 हो जाएगा यह तो यह answer not equal to 0 मतलब यह satisfy नहीं हो रहा है तो यह k equal to 1 and k is equal to 2 के लिए satisfy होता है therefore option जो आएगा हमारा therefore k is not equal to 1 and k is not equal to 2 तो answer क्या है उसका answer आएगा देखो answer आएगा a that is k is not equal to 1 and k is not equal to 2 तो यह आपको दियाने रखना है कि हमें यह आपके strip equation satisfy क्या answer देखो यह आपके answer क्या लिखा था answer यह उसका a k not equal to 1 and k not equal to answer kya a not equal to 1 and k not equal to 2 answer is उसका b यह answer क्या है उसका यह answer नहीं answer नहीं answer नहीं answer नहीं answer नहीं answer उसका b okay answer क्या है उसका चलिए उसके बाद भी देखते है नेस्ट एक्जाम्पल चलिए एक्जाम्पल नमबर 7 देखो इफ 5 & 7 are the roots of the equation x4 determined x457 x758 x equal to 0 then what is the third third root हमें यहां पर निकाल ला तो इसको स्वाल करते उसका चलो तो यह आएगा देखो x into आएगा यह x2-56 x2-56 यह आएगा यह आएगा माइनस 4 7 x-35 यह आएगा प्लस 5 अंदर यह आएगा 56 minus 5 x equal to आएगा यह 0 ठीक है यह क्या होगा देखो यह आएगा x3-56 x और यह आएगा माइनस 28 x और यह आएगा माइनस प्लस 35 यह होगा 56-56 फाइगा 33 और फाइगा 25 और यह 280 यह आएगा ठीक है और माइनस आएगा 25 x equal होगा यह 0 अब यह आपे क्या होगा यह आएगा देखो यह x3-20x से माइनस 25 फाइगा यह आपे करते अडिशन सबकी देखो माइनस 56 और यह होगा 28 और यह होगा 25 तो यह 14 प्लस 5 19 होगा और यह यह होगा 10109 माइनस 109 x और यहाँ पे रहेगा 280 प्लस 35 यह क्या होगा 583 कि अप्रणी कि यह टीक है और यह 315 इस इक्वल जिरो तिको यह आपर यह इक्वेशन होगे हमारा पॉलला में इक्वेशन है यह तो यहाप यह तो यह पर यह उसके फैक्टर निकालेंगे तो यह तो यह आपर दिये एक सिजिग्वल देखों और यह 5, 545, ठीक है, यह आएगा, माइनस 545, तो X का क्यों भी आएगा, 5 इंटो 5, 25, 25 इंटो यह, हो जाएगा, चलो, यहापे जो, अमने लिखा, यह माइनस 25 था, ठीक है, तो यह क्या होगा, यह माइनस 4, इंटो यह थर्ट, वन थर्ट, 35 इंटो 4, आमने किया नहीं है, औ 20 और यह आएगा, बाट्वेल और यह 2, 140, यहापे हो जाएगा, 140, ठीक है, यहापे कितना हो गाई है, 140, अभी इसका कर देंगे, हम एडिशन, यहापे कितना आएगा, यह, यहापे आएगा, देखो, 1, 280, माप्लस 140, ठीक है, 0, और यह थर्ट, 4, 20 आएगा, ठीक है, 420 यह खर, यहापे क्या है, फैक्टर हमें, पहले, x-5, यहापे एक फैक्टर है, x-7, यहापे एक फैक्टर है, तो यहापे जो आइंसर दिया, हमें, ऐसके उपर आपको, डिपेंड करता है, यह 9 है, माइनस 12 है, 13 है, 14, तो हम यहापे बाट्वयल यहापे चिक कर लें देथे, अगर हम निए 12 पर लग दिए 12 का माइनस 12 का क्यूब करेंगे तो यहाप पर हमें आए गा यह answer उसका तो X यहाप लेखते हैं प्लस 12 यह तब जाकर वो माइनस ऐगा equal to 0 नतलब यहाप पर क्या आगा X is equal to minus 12 यह हाप पर सवार रहा है आप x equal to minus 12 अपने के देख सकते हैं इसका एक सी क्यूब हागर डालो गया आप 109 इंटो 12 minus 12 अधर प्लस साइडा जाएगा इसका क्यूब माईनस आजाएगा एक सब्सेट आपको एक्ग्रेसल सटिस्पाइगा तो थर्ड रूट आप the equation therefore answer is a x is equal to minus 2 देलो उसके बात नेक्सट एक्सम्पल जालो इक्जम्पल दो अपिकाए इप a b c l m n p q are equal to determine value 2 देद के वाट इस the value of the det ment 6a 3 b 15c धेखो या पर क्या है करेंगे यहां पर होगा देखो यह डिटर्मेंट है 6A 3B 15C और यह है यह यहां पर 2L M 5N और यहां पर 2P Q & 5R तो यह इस डिटर्मेंट से हम क्या कर सकते कॉमन क्या निकाला है इसकी वैल्यू जो यहां पर हम यहां पर देखो 15 इंटु यहां पर कंवन देखते हैं मतलब 3 होगा 5 इंटु 3 15 इंटु 2 मतलब यह 30 यहां पर कॉमन आ जाएगा यहां पर अंदर क्या रहेगा A B C L M N & P Q R ओके यह पिक्र अब यह डिटर्मेंट की हलिया में क्या दिया है यह यह तू मतलब यह जो एगा इस प्रकार हमने एक्जामपल देख लिया नेक्स्टूरियो में आप अगेन न्यू टाइप की एक्जामपल देखेंगे जो एंडी एक्जाम में पूछे गए तो आप जेखरे होंगे कि जो भी हम एक्जामपल यहां पर देख रहें यह एंडी है टूस्टीं का देखा है सब्सक्राइब करेंगे तो आपको यह एक्जामपल देखेंगे नेश्ट एक्जामपल यहां पर रुपते अभी अगरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू फॉर वाचिए